रात का समय है भाई, देख लो ये है सऊदी की ज़िंदगी। देख लीजिए यहाँ पे ऐसे ही बैठे रहते हैं अकेले चुपके। एक दोस्त उधर रहता है, एक दोस्त इधर रहता है। मतलब कि यहाँ पे मतलब ये नहीं कि कंधे पे कंधा हाथ डाल के चले जा रहे हैं, बस यही ज़िंदगी है यहाँ पे। चलो आप, आपको रूम भी दिखा देते हैं कितने लंबे चौड़े यहाँ पे रूम देते हैं। क्या लाइक भाई रूम दिखा दें आपका,
हाँ दिखाओ मुश्किल।
जरा पीछे हटिए फिर बढ़िया दिखा दें सबको रूम। देखो भाई ये छोटी सी फ्रिज होती है, एक ये एसी है, ठीक है। ये इनका बेड है, ये इनकी जाने की तैयारी हो रही है, अब सफ़र करीब आ गया इनका। ये हीटर रखा है, ये इधर ही इधर ही सोना है, इधर ही खाना भी है, ये किचन। और ये टेबल देख सकते हैं, लाओ सही से दिखाते हैं अंदर जाके। और जो है ये अंदर बाथरूम है, ये साइड में ही लेटरिन हैगी। तो भाई लोग ये सऊदी में इस तरीके के रूम होते हैं, कोई ज़्यादा खास बड़े नहीं होते हैं, लेकिन ये है एक आदमी के रहने भर के लिए काफ़ी होता है, देख सकते हैं। तो लाइक भाई कुछ बताओगे दर्शकों को? हाँ तो लाइक भाई फिर चाय वाय बना के पिला रहा हूँ।
और क्या मेरे भाई, जब मेहमान आते तो चाय तो जरूरी बनता है यार भाई।
तो यहाँ पे तो सब खाना पीना सब अपने हाथ से, यहाँ तो भाभी तो है नहीं ना, भाभी अभी आई है अभी
मेरा भाई यार कौन खाली हम ही लोग हैं जो।
जाने, अब शादी वादी करने के इरादा है भाई जाने के बाद।
हाँ जाएंगे इंशाल्लाह भाई, तुम्हारे साथ चलेंगे, एक ही फ्लाइट की लेंगे वही टिकट,
हाँ हाँ बस बस थोड़े दिन बचा हैगा और बस थोड़े दिन और खाना बना लो फिर, है ना।
वही तीन चार महीने बचे हैं मुमकिन। हाँ इंशाल्लाह फिर साथ ही में चलेंगे।
तो बताओ जो भाई नए आने वाले हैं उनके लिए बता दो कुछ कुछ मशवरा, कुछ सऊदी की लाइफ कैसी होती है, क्या होती है, उसके बारे में कुछ बता दो।
लाइफ भाई मेरे यहाँ क्या है, जो है सब दोस्ती हैं, बस उन्हीं लोग उनसे लोग से मिला के चलें, ज़्यादा अच्छा रहेगा।
तो यहाँ पे सब माई बाप सब दोस्ती लोग दोस्त यार होते हैं।
बस बस सही बात मेरे भाई।
अब चाय तो दिखा दो कैसी बनी है यार यहाँ सऊदी की।
हाँ भाई काली रंगन वाली बनी है और क्या है मेरे भाई, गरीब आदमी।
<laughs> तो कई लाख रियाल कमा लिया अभी तक यहाँ पे,
अभी तो दो साल कुछ महीने हुए हैं।
देख रहे हो भाई। यहाँ पे ऐसी ज़िंदगी है, सब एक एक दूसरे दुख के साथी हैं सब यहाँ पे।
जल्दी पियो पियो नहीं जल्दी फोन आ जाएगा तो।
हम्म पी रहे पी रहे। और भाई देख सकते हैं ये ये इनका गीजर है यहाँ पे। मतलब कहने का मतलब है कि यार देखो व्यवस्था सब में यहाँ पे, मतलब कि व्यवस्था सब मिलती है कि जैसे कि फैसिलिटी हर चीज़ की होती है, कुछ मतलब ऐसा नहीं है कि किसी चीज़ की फैसिलिटी ना हो।
रूम तो बहुत बढ़िया है, सही बात है, बस अल्लाह का शुक्र है। बस बस बस
मतलब कि छोटे से छोटे से रूम में आपको ए टू जेड सामान मिलेगा, आपको यूज़ करने मतलब भर का आपको सब कुछ सामान मिलेगा। आपको मतलब कहने की ज़रूरत नहीं है कि रूम में गर्म पानी नहीं आ रहा है या कुछ ख़राब है या वॉश बेसिन नहीं है, मिलेगा आपको सब कुछ टोटली सामान, कुछ ऐसा नहीं है जो ना मिले।
बस सही बात।
हालांकि रूम छोटे होते हैं लेकिन तब भी एक आदमी के रहने भर के लिए यार बड़ा रूम में आदमी ज़्यादा अकेले क्या रह भी तो नहीं सकता, इसलिए छोटा रूम ज़्यादा बेटर होता है। और बड़े रूम में जैसे घुटन सी होती है कि जानते हो गए कि आप लोग कि बड़े, तो भाई सऊदी में ऐसे ही रूम मिलते हैं, ठीक है। जितने भी ड्राइवर हैं सऊदी भाई लोग हैं सबको जो है ऐसे ही रूम मिलते हैं।
तो चलिए जब तक वीडियो पर बने रहिए, उसके बाद जो है मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।